सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का poshan tracker app की एक नई वीडियो में। तो चलिए poshan tracker app में 15.5 अपडेट के आने के बाद एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। जैसा कि आप लोग थंबनेल देख ही चुके होंगे कि अब जाति के आधार पर किसी भी लाभार्थी का आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। जी हां, आप लोग बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। अगर आप लोग poshan tracker app में 15.5 अपडेट के आने के बाद किसी का भी आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं, चाहे वो गर्भवती महिला हो या फिर धात्री महिला हो या फिर कोई भी बच्चा हो, अगर आप उसका न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको यहाँ पे उस लाभार्थी का कैटेगरी में जाके उसको सेलेक्ट करना होगा कि वो किस जाति से है, St है, Sc है, Obc है, General है, क्या है, उसको वहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद ही आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो आज की ये वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ करके एक, अ, न्यू रजिस्ट्रेशन करके दिखाने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमने यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप किसी का भी रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे आपको प्रेग्नेंट वुमेन का एक रजिस्ट्रेशन करने वाला हूँ और यहाँ पे सभी कैटेगरी में आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। और जैसे कि आपको बताते चले कि poshan tracker app में किसी, अ, प्रेग्नेंट वुमेन का जो न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ पे जो, अ, मंथ सेलेक्ट करने का ऑप्शन था उसको हटा दिया गया है। उसको हटाने के बाद ही यहाँ पे एक नया ऑप्शन को लाया गया है। तो चलिए हम यहाँ पे गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। यहाँ पे हम प्रेग्नेंट वुमेन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं name of pregnant women, husband name, Aadhaar, health ID, health ID नहीं है तो छोड़ देंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे आपको नीचे आएगा मोबाइल नंबर और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि कैटेगरी का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि ये किस कैटेगरी का है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करते समय आपको ये बात ध्यान रखना है कि वो किस जाति का है, Sc का है, St का है, Obc का है या माइनॉरिटी है या General है। तो इस प्रकार से आप लोग इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए एक न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हम करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने इस प्रेग्नेंट वुमेन का नाम लिख दिया है जयवित्री देवी, पति का नाम दिनेश कुमार यादव, आधार संख्या हमने यहाँ पे डाल दिया है, यहाँ पे हमने डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है। अब नीचे आते हैं, इसका मोबाइल नंबर डाल दिया और यहाँ पे आने के बाद अब आपको इसका जाति सेलेक्ट करना है कि ये किस जाति का है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 5 कास्ट का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, SC, St, Obc, minority, General। तो यहाँ पे हम इसका जो कास्ट है वो Obc डालने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे Obc में ये, अ, जो यादव है वो Obc में आते हैं, तो हम यहाँ पे Obc कर देंगे।
उसके बाद यहाँ पे हम नो पे क्लिक करेंगे क्योंकि ये पहली गर्भावस्था नहीं है और यहाँ पे मिसकैरेज भी नहीं हुआ है। यहाँ पे हम इसका एलएमपी डेट डाल देंगे और सबमिट कर देंगे। और जैसा कि इससे पहले जब आप किसी प्रेग्नेंट वुमेन का रजिस्ट्रेशन करते होंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता था कि ये गर्भवती महिला कितने महीनों से गर्भवती है, उसका ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता था, तो उसका ऑप्शन यहाँ पे फिलहाल हटा दिया गया है। उस ऑप्शन के जगह पे यहाँ पे कास्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। तो अब आप लोग यहाँ पे बिना प्रेग्नेंट मंथ डाले हुए आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे इसका रजिस्ट्रेशन करके दिखा देते हैं। तो हमने सारा डिटेल्स सही सही फिल कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम सबमिट वाले पे क्लिक कर देंगे। तो देख सकते हैं कि आपके सामने हमने यहाँ पे इसका न्यू रजिस्ट्रेशन कर दिया है और इस प्रकार से आप लोग भी यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। यहाँ पे हम गो टू बैक पे क्लिक करेंगे और बैक आने के बाद हम लोग देखेंगे कि इस प्रेग्नेंट वुमेन का जो मंथ है वो कितना मंथ यहाँ पे सिलेक्ट करके दिखा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे सिक्स मंथ का जो डेट है प्रेगनेंसी डेट वो यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर लिया है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि इसका रजिस्ट्रेशन हो चुका है और यहाँ पे हम आधार वेरीफाई इसका आसानी से कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप किसी भी कैटेगरी में जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे लैक्टेटिंग मदर वाली कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे कि न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि इस कैटेगरी में भी आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यानी कहने का मतलब है कि आपको सभी कैटेगरी में ये ऑप्शन देखने को मिलेगा कि वो किस कैटेगरी से यानी किस जाति से बिलोंग करता है वो लाभार्थी, उसका आपको चुनाव करना होगा और उसके बाद आप लोग यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर poshan tracker app से रिगार्डिंग आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप लोग हमें सपोर्ट करते रहिए और अपना प्यार दिखाते रहिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।